Friends, आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ smartphone के साइज़ के बारे में। ये आपने भी नोटिस किया होगा कि पहले के कंपैरिजन में smartphone का साइज़ काफ़ी बढ़ चुका है। जैसे एग्जांपल ले लेते हैं आईफोन का। तो जब पहला आईफोन लॉन्च हुआ था, मार्केट में आया था, तो उसका स्क्रीन साइज़ 3.5 इंच था। लेकिन अगर वहीं बात करें आईफोन 13 प्रो मैक्स की, तो ये 6.7 स्क्रीन साइज़ के साथ मार्केट में अवेलेबल है, जो कि डबल है पहले जनरेशन के आईफोन स्क्रीन साइज़ से। और ये सिर्फ आईफोन में ही नहीं हो रहा, ये अभी के हर smartphone में हो रहा है। अभी डिफ़िकल्ट है ऐसे smartphone को खोजना जिसका स्क्रीन साइज़ 5 इंच से कम हो, क्योंकि अभी लगभग हर smartphone की स्क्रीन साइज़ 5.5 इंच के आसपास होती ही है। तो ऐसा क्या reason है jiski wajah से modern smartphone की size बढ़ती ही जा रही है? क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्या reason है? तो फ्रेंड, इस video में मैं आपसे इसी बारे में बात करने वाली हूँ और हम जानेंगे कि क्यों smartphone का साइज़ बढ़ता ही जा रहा है समय के साथ। तो Hello Friends, मैं हूँ कोमल सिंह और आप देख रहे हैं techcapsule. तो Friends, अभी के टाइम पर कोई अपने पॉकेट से, बैग से एक बड़े साइज़ का फ़ोन निकाल कर यूज़ करे तो हम ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन अभी से कुछ साल पहले वो हम नोटिस करते थे, लेकिन अब नोटिस नहीं करते हैं क्योंकि वो अब एक स्टैंडर्ड साइज़ बन गया है। लेकिन यही छः इंच का डिस्प्ले आज से छः सात साल पहले हमें काफ़ी बड़ा लगता था, लेकिन ऐसा smartphone जिसका स्क्रीन साइज़ छः इंच से कम हो बहुत ही रेयर होगा अभी के टाइम पे। तो ऐसा क्यों है, चलिए जानते हैं। तो Friends, सबसे पहले तो ये कि अभी के टाइम पर smartphone का यूज़ बहुत सारी चीज़ों के लिए किया जाता है। अभी के टाइम पर लोग smartphone का यूज़ बहुत सारे टास्क को परफॉर्म करने के लिए करते हैं पहले के कंपैरिजन में, जैसे गेम्स खेलने के लिए। अभी हाई ग्राफिक गेम्स लोग अपने फ़ोन में खेल रहे हैं, तो उसके लिए एक अच्छी स्क्रीन क्वालिटी की डिमांड है लोगों की। और दूसरी चीज़ ये कि हाई ग्राफिक गेम्स को सपोर्ट करने के लिए बैटरी भी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि हाई ग्राफिक गेम्स बहुत ज़्यादा पावर कंज्यूम करते हैं। तो उसके लिए मैन्युफैक्चरर्स को स्पेस चाहिए होती है ताकि वो बड़े बैटरी का यूज़ कर सके, जो ज़्यादा लास्ट करे, ज़्यादा पावर बैकअप दे। तो इस वजह से भी फ़ोन की साइज़ बढ़ती जा रही है। इसके बाद दूसरा reason हो जाता है टेक्नोलॉजी, जो अभी के टाइम में फ़ोन में अवेलेबल है। अभी के टाइम में आने वाले फ़ोन्स में पहले के फ़ोन्स के कंपैरिजन बहुत से नई नई टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है, नए नए फीचर्स अवेलेबल कराए जाते हैं, क्योंकि अभी के टाइम में लोगों को वो सारे फीचर्स अपने फ़ोन में चाहिए जो उनके डेली यूज़ में आए। तो इसलिए smartphone मैन्युफैक्चरर्स ऐड करते रहते हैं नए नए टेक्नोलॉजी को, नए नए फीचर्स को, और नए नए फीचर्स को ऐड करने के लिए तरह तरह के कंपोनेंट्स की भी ज़रूरत होती है और उन कंपोनेंट्स को फिक्स करने के लिए स्पेस की। तो इस वजह से भी फ़ोन का साइज़ बढ़ जाता है, क्योंकि अगर नई टेक्नोलॉजी आएगी, नए फीचर्स आएंगे तो फ़ोन का साइज़ तो ऑटोमेटिकली बढ़ेगा ही। जैसे अभी फोर जी नेटवर्क शिफ्ट हो रहा है 5G network में, तो उस वजह से भी फ़ोन में काफ़ी बदलाव आएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स, फ़ोन कैमरा भी एक मेजर reason है जिसकी वजह से smartphone का size बढ़ता जा रहा है। अभी लोग चाहते हैं कि उनके फ़ोन में एक अच्छे क्वालिटी का कैमरा हो, क्योंकि अभी लोग काफ़ी एक्टिव हैं सोशल मीडिया में, जिसकी वजह से वो चाहते हैं कि उनका फ़ोन कैमरा एक अच्छे क्वालिटी का हो, फ़ोन में मल्टीपल कैमराज हो, phone camera high quality, high resolution photos, videos record करे। तो फ्रेंड्स, जब बात आती है मल्टीपल कैमरा की, तो मल्टीपल कैमरा फ़ोन के साइज़ को काफ़ी अफेक्ट करता है, क्योंकि अगर नंबर ऑफ कैमरा ज़्यादा होगा फ़ोन में तो लेंस के लिए, सेंसर के लिए ज़्यादा स्पेस की रिक्वायरमेंट होगी, और ज़्यादा स्पेस की रिक्वायरमेंट होगी तो फ़ोन का साइज़ ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स, फ़ोन का साइज़ कंज्यूमर के डिमांड की वजह से भी बढ़ रहा है। अभी हाई डिमांड है लार्ज और हाई क्वालिटी डिस्प्ले का, क्योंकि अभी के टाइम में फ़ोन का यूज़ मल्टीपल पर्पज़ के लिए किया जाता है। लोग ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं, वीडियो कॉल्स करते हैं, मूवीज़ देखते हैं, गेम्स खेलते हैं, तो इन सारी चीज़ों के लिए लार्ज स्क्रीन ज़्यादा कन्वीनियंट होता है और लार्ज स्क्रीन में बेटर एक्सपीरियंस मिलता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक 1/3 वीडियोस मोबाइल डिवाइसेस में ही देखे जाते हैं। और अभी O T T streaming platforms like Netflix, Disney plus, Amazon Prime, smartphone एक बड़ा मीडियम है इन सबको देखने का। तो बहुत से लोग लार्ज फ़ोन प्रेफर करते हैं क्योंकि उसमें बड़ा डिस्प्ले मिलता है। और यहाँ पर smartphone मैन्युफैक्चरर्स कंज्यूमर के नीड के अकॉर्डिंग, डिमांड के अकॉर्डिंग ही चेंजेस लाते हैं फ़ोन में। और कंज्यूमर की डिमांड है बड़ा display, improved battery life, extra और नए फीचर्स, हाई क्वालिटी कैमरा, तो इन चीज़ों को एक फ़ोन में लाने के लिए बहुत से कंपोनेंट्स की भी ज़रूरत होती है और उन कंपोनेंट्स को फ़ोन के अंदर फिक्स करने के लिए स्पेस की, तो इस वजह से भी फ़ोन का साइज़ बढ़ता जा रहा है। और फ्रेंड्स, smartphone का साइज़ इसलिए भी बढ़ रहा है क्योंकि अभी जो टेक्नोलॉजी और जो फीचर्स अवेलेबल हैं फ़ोन में वो पहले नहीं था। तो जब नई टेक्नोलॉजीज़ आएगी, नए फीचर्स आएंगे, तो smartphone के लुक में भी तो चेंजेस आएंगे ही। और फ्रेंड्स, यहाँ पर smartphone मैन्युफैक्चरर्स वही ऑफ़र कर रहे हैं जो लोगों को चाहिए, जो लोगों की डिमांड है। तो फ्रेंड्स, I hope अब आपको समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, यूज़फुल लगा तो उसे लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली ऐसी ही वीडियोस की जानकारी सबसे पहले आपको मिले। Thank you.